Dear children, today we will study about lesson 12 from English course book. प्यारे बच्चों, आज हम इंग्लिश कोर्स बुक का लेसन 12 पढ़ेंगे। The name of this lesson is punctuation. इस लेसन का नाम है पंक्चुएशन। पंक्चुएशन का मतलब होता है विराम चिन्ह। इंग्लिश या हिंदी लिखते समय या बोलते समय हम कुछ पंक्चुएशंस का या पंक्चुएशन मार्क्स का यूज़ करते हैं, विराम चिन्हों का प्रयोग करते हैं। तो इस इन्हीं विराम चिन्हों के बारे में हम इस लेसन में पढ़ेंगे। सबसे पहले समझते हैं थोड़ा सा। The use of punctuation marks play an important role in enhancing speaking and writing skills in language. Use of punctuation यानी यूज ऑफ पंक्चुएशन मार्क्स मतलब विराम चिन्हों का प्रयोग लिखने और बोलने की जो शैली है लैंग्वेज में, भाषा में, उसको बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है या महत्वपूर्ण भूमिका है किसकी? पंक्चुएशन मार्क्स की, विराम चिन्हों की लैंग्वेज में, भाषा में लिखने की स्किल यानी लिखने की शैली और बोलने की शैली को बढ़ाने में। हम जिस तरह से पंक्चुएशन मार्क्स का यूज़ करते हैं उससे हमारी जो लिखने की शैली हो, राइटिंग स्किल हो या स्पीकिंग स्किल हो, वो अगर हम सही यूज़ करेंगे पंक्चुएशन का तो वो बहुत ही अच्छे से डेवलप होगी। It is very often proved that punctuation marks may even change the meaning of a sentence. यह बहुत बार सिद्ध हुआ है या साबित हुआ है कि विराम चिन्हों से वाक्य का अर्थ भी बदल सकता है। यदि हम विराम चिन्हों का प्रयोग या पंक्चुएशन मार्क्स का जो यूज़ है वो प्रॉपरली नहीं करेंगे तो उस सेंटेंस का मीनिंग भी चेंज हो सकता है। तो हमें पंक्चुएशन मार्क्स का जब हम यूज़ करते हैं लिखने में भी या बोलने में भी, तो हमें प्रॉपर उसका यूज़ करना चाहिए। तो इस लेसन में हम यही समझेंगे कि हमें कौन से मार्क्स, पंक्चुएशन मार्क, मार्क्स को किस तरह से बोलने में या लिखने में यूज़ करना चाहिए। First is full stop. It represents pause और सेपरेशन। यह क्या दर्शाता है? रिप्रेजेंट्स यानी दर्शाना। यह क्या दर्शाता है? पॉज यानी रुकना और सेपरेशन या अलग करना। कहीं रुकना या किसी को, किसी वाक्य को किसी दूसरे वाक्य से अलग करने के लिए फुल स्टॉप का यूज़ किया जाता है। आप सब देख सकते हैं पंक्चुएशन मार्क्स जो दिए हुए हैं उनका बड़ा सा पिक्चर भी आपकी बुक में बना हुआ है। आप सभी फुल स्टॉप के बारे में जानते हैं क्योंकि जब भी आप कोई आंसर लिखते हैं तो उसके जस्ट बाद जब आंसर आपका पूरा फिनिश हो जाता है तो एंड में आप उसमें फुल स्टॉप लगाते हैं। तो अब हम इसका यूज़ देखते हैं। It is used at the end of an assertive और इम्पेरेटिव सेंटेंस। हमने जब सेंटेंस वाला लेसन पढ़ा था तब भी हमने समझा था कि a sentence always begins with capital letter and ends with full stop. तो सेंटेंस जो होते हैं एजर्टिव सेंटेंस और इम्पेरेटिव या इम्पेरेटिव सेंटेंस, इन दोनों ही सेंटेंस के एंड में फुल स्टॉप का यूज किया जाता है। For example, he is writing, वह लिख रहा है। ये पूरा एक सेंटेंस है, एजर्टिव सेंटेंस है, तो उसके एंड में या लास्ट में फुल स्टॉप लगाया गया है। इसके अलावा फुल स्टॉप का यूज किया जाता है after abbreviations and initials. Abbreviations and initial का मतलब होता है लघु रूप एंड इनिशियल्स का मतलब होता है पहला अक्षर या प्रारंभ का अक्षर। तो लघु रूप के बाद किसी वर्ड को हम जब छोटे रूप में लिखते हैं तो उसके बाद भी पंक्चुएशन जो फुल स्टॉप है उसका यूज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल एमपी और एमए, ये देखिए आप दोनों एग्जाम्पल। एमपी का ये लघु रूप है एमपी, इसका फुल फॉर्म होता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। तो लघु रूप के बाद और इनिशियल्स, इनिशियल्स यानी जो फर्स्ट लेटर है एम, फिर डॉट लगा हुआ है जो कि फुल स्टॉप है, पी, उसके बाद भी डॉट, तो इस तरह से भी फुल स्टॉप का यूज किया जाता है। इसी तरह से एम ए, एम ए का फुल फॉर्म होता है मास्टर ऑफ आर्ट्स, तो जो फर्स्ट लेटर से उनके बाद में इस तरह से फुल स्टॉप का यूज किया जाता है। नेक्स्ट पंक्चुएशन इज कॉमा, ये इसका साइन है। It represents the shortest pause and is used. यह रिप्रेजेंट करता है या दर्शाता है शॉर्टेस्ट पॉज, यानी सबसे कम कहीं पॉज करना, सबसे कम रुकना कभी सेंटेंस में जब हम रीडिंग लगा रहे होते हैं। और इसका यूज किया जाता है to separate words of the same parts of speech. एक ही पार्ट्स ऑफ स्पीच का कोई वर्ड हुआ, यानी सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच, यानी या तो नाउन ही वर्ड्स हुए सारे, या प्रोनाउन या एडजेक्टिव या वर्ब, इस तरह के एक से ज़्यादा वर्ड्स होते हैं जो सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच के होते हैं, उनको सेपरेट करने में, उनको अलग करने में कॉमा का यूज किया जाता है।
For example, it was a long, dull and tiresome journey. इसका मतलब होगा यह एक लंबी, डल यानी आलस भरी या उदासी भरी, एंड टायरसम यानी उबाऊ यात्रा थी। जर्नी यानी यात्रा। तो जो ये वर्ड है लॉन्ग, डल एंड टायरसम, ये सब क्या है? ये सब एडजेक्टिव्स हैं, सेम पार्ट्स ऑफ स्पीच के वर्ड्स हैं, ये सब एडजेक्टिव्स हैं, इसलिए इनको सेपरेट करने में कॉमा का यूज किया गया है। नेक्स्ट जो यूज है, to separate each pair of words connected by and. ऐसे पेयर ऑफ वर्ड्स यानी ऐसे शब्दों के जोड़े को भी सेपरेट करने में इसका यूज किया जाता है जो एंड से कनेक्ट होते हैं, एंड से जुड़े हुए होते हैं। For example, he searched for his friend far and near, high and low, in and out. उसने उसके मित्र को ढूंढा कहाँ? फार एंड नियर। अब ये far and near, high and low, ये जो पेयर ऑफ वर्ड्स है far near, high low, in out, ये एंड से कनेक्ट है, तो इसलिए एंड से कनेक्टेड जो पेयर ऑफ वर्ड्स होते हैं उनको सेपरेट करने में, अलग करने में भी कॉमा का यूज किया जाता है। इसका मतलब होगा उसने उसके मित्र को दूर, पास, ऊपर, नीचे, अंदर, बाहर सभी जगह ढूंढा। नेक्स्ट जो यूज है that is after a nomination of address. किसी को नॉमिनेट करने के लिए, किसी को संबोधित करने के लिए भी कॉमा का यूज किया जाता है। यहाँ पर एग्जाम्पल है, students do your homework regularly. Students को नॉमिनेट किया गया है, स्टूडेंट्स को एड्रेस किया गया है, संबोधित किया गया है नॉमिनेट करके, यानी उन सारी कोई एक क्लास है और उसके सारे जो विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको नॉमिनेट किया गया है, एड्रेस किया गया है। Students do your homework regularly, विद्यार्थियों अपना गृह कार्य नियमित रूप से करो। तो इसकी जगह स्टूडेंट्स की जगह कोई नेम भी हो सकता है, Ram do your do your work या सीता डू योर वर्क, तो वो जो राम और सीता होंगे उनके जस्ट बाद भी कॉमा का यूज किया जाएगा। And last use is to mark off a noun और फ्रेज इन ऑपोजिशन। नाउन या फ्रेज को अंकित करने में भी या चिन्हित करने में भी, मार्क ऑफ यानी चिन्हित करना या अंकित करना में भी कॉमा का यूज किया जाता है। For example, Milton the great English poet. Milton के जस्ट बाद क्या है? मिल्टन नाउन है, एक प्रॉपर नाउन है, और उसके जस्ट बाद कॉमा का यूज किया गया है। द ग्रेट इंग्लिश पोएट, एक महान अंग्रेजी के कवि हैं। तो इस तरह से कॉमा का यूज किया जाता है। Next punctuation is interrogation.
इंटेरोगेशन मतलब होता है प्रश्नवाचक चिन्ह। आप सभी को पता है, do you you all know that interrogation sign. आपको इंटेरोगेशन साइन भी पता है क्योंकि आप हमेशा जब भी इंग्लिश रीडर जो आपकी बुक है उसमें क्वेश्चन आंसर्स लिखते हैं तो क्वेश्चन जो होता है उसके बाद इंटेरोगेशन साइन लगाते हैं, इंटेरोगेशन मार्क लगाते हैं। तो इसका यूज किया जाता है, it is used after a direct question. आप सभी को पता है कि जब डायरेक्ट क्वेश्चन, सीधा प्रश्न पूछा जाता है तो उसके बाद में आफ्टर हम क्वेश्चन मार्क या इंटेरोगेशन साइन का यूज करते हैं। For example, where are you going, तुम कहाँ जा रहे हो। डायरेक्ट क्वेश्चन है, किसी से पूछा गया है तो उसके जस्ट बाद इंटेरोगेशन मार्क लगाया जाता है। अब एक नोट है आपके लिए, ध्यान रखने वाली बात है, mark of interrogation is not used after an indirect question. Questions two type के होते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस, इनडायरेक्ट क्वेश्चंस। जब आप अपर क्लासेस में आएंगे तो आप इनडायरेक्ट क्वेश्चंस को भी पढ़ेंगे। तो जब इनडायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं उनमें इंटेरोगेशन साइन का यूज कभी नहीं किया जाता है, उसमें लास्ट में फुल स्टॉप का ही यूज किया जाता है। Example, he asked me whether I had done my exercise. ये इनडायरेक्ट क्वेश्चन है इसलिए इसमें इंटेरोगेशन मार्क का यूज नहीं किया गया है। Next punctuation is exclamation. Exclamation का मतलब होता है विस्मयादि बोधक चिन्ह, जिसमें हमको कुछ विस्मय हो, कुछ सडन फीलिंग हो, कुछ आश्चर्य हो। It is used in sentences expressing sudden emotion और विश। इसका यूज कब किया जाता है? जब एक्सप्रेस किया करना हो। ऐसे वाक्यों का, अ, के साथ यूज किया जाता है जिसमें कुछ सडन फीलिंग हो, अचानक से कुछ महसूस हुआ हो, कोई सडन फीलिंग या विश या इमोशन, कोई भाव, उनको एक्सप्लेन, एक्सप्रेस करने के लिए, उनको दर्शाने के लिए लिखते या बोलते समय हम एक्सक्लेमेशन साइन का यूज कर सकते हैं। हम बाय एक्सप्रेशन भी इसका यूज कर सकते हैं। व्हाट, इस तरह से अगर हमने कुछ सुना हम कहेंगे what, how it is possible, इस तरह से भी हम विद एक्सप्रेशन, हमारे फेस एक्सप्रेशन से भी एक्सक्लेमेशन, अ, कोई कुछ सडन फीलिंग हमें हुई है तो उसको शो कर सकते हैं। और लिखने में हम इसका साइन यूज करते हैं, एक्सक्लेमेशन मार्क जिसको कहा जाता है, एक लाइन और नीचे उसके डॉट होता है। फॉर एग्जाम्पल, hurrah, ये एक इंटरजेक्शन वर्ड है, तो इसके जस्ट बाद एक्सक्लेमेशन मार्क लगा हुआ है या एक्सक्लेमेशन साइन लगा हुआ है। और यदि पूरा सेंटेंस हो तो देखिए example two, what a beautiful flower is this, कितना सुंदर फूल है। तो किसी फूल को देखा और सडन फीलिंग हुई हमारे मन में, तो हम इस तरह से पूरे सेंटेंस के बाद लास्ट में एक्सक्लेमेशन साइन का यूज कर, करते हैं। Next punctuation mark is inverted commas. Inverted commas ये देख सकते हैं आप, इसका बड़ा सा पिक्चर भी है। They are used to enclose the exact words of the speaker और अ कोटेशन। इसका यूज इनक्लोज करने के लिए, बंद करने के लिए किया जाता है। किसको? Exact words of the speaker. Speaker यानी कहने वाला, कहने वाले ने जिस तरह के शब्द कहे उनको वैसा का वैसा लिखने के लिए इन्वर्टेड कॉमास का यूज किया जाता है। वे शब्द जो स्पीकर ने एज it is कहे, अगर हम उनको वैसा का वैसा लिखेंगे तो उनको इन्वर्टेड कॉमास में क्लोज कर देंगे, बंद कर देंगे। और कोटेशन या कोई कोटेशन, कोई विचार होगा उसको लिखते समय, कोई नारा हुआ, कोई स्लोगन हुआ, उसको लिखते समय हम इन्वर्टेड कॉमास में उसको बंद करके लिखा, लिखते हैं। For example, she said I am going to Mumbai tomorrow. उसने कहा मैं कल मुंबई जा रही हूँ। उसने कहा, उसके स्पीकर के वर्ड एज it is लिखे गए हैं, इसलिए उन्हें इन्वर्टेड कॉमास में लिखा गया है। Next punctuation mark is apostrophe. Apostrophe जो होता है, लाइन के ऊपर एक कॉमा लगाया जाता है, उसे अपोस्ट्रोफी कहा जाता है। It is used, इसका यूज कब किया जाता है? To show the omission of a letter और लेटर्स। ओमिशन यानी हटाना, दूर करना। इसको दिखा, इसका यूज किया जाता है, उपयोग किया जाता है लेटर या लेटर्स, कोई एक लेटर या एक से ज़्यादा लेटर्स को ओमिट करने में, हटाने में इन एपोस्ट्रोफी का यूज किया जाता है। For example, don't I have, इसमें डोंट, इसमें do not, यदि हम इसको पूरे फुल फॉर्म में लिखेंगे तो do not, तो इसमें ओ लेटर जो है वो ओमिट कर दिया गया है, उसको हटा दिया गया है। और देख सकते हैं आप एन के ऊपर जस्ट अपोस्ट्रॉफी लगा हुआ है, एक कॉमा लगा हुआ है, इस तरह से इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट है आई, आई हैव, ये पूरा जब हम इसका फुल फॉर्म लिखेंगे तो होगा आई हैव. तो आई के बाद एच ए टू लेटर्स को ओमिट किया गया है इस और वहां पर एपोस्ट्रॉफी लगा दिया गया है। इसके अलावा एपोस्ट्रॉफी का यूज किया जाता है in the possessive case of nouns. Noun के पजेसिव केस में, जहां पे नाउन पर, नाउन के द्वारा किसी चीज पर अधिकार बताया जाता है, पजेशन शो किया जाता है, वहां पर भी एपोस्ट्रॉफी एस का, एपोस्ट्रॉफी का यूज किया जाता है। For example Sita's pen, Sita का पेन, सीता क्या है? नाउन है, और पेन पर किसका अधिकार है? सीता का। किसका पेन है? सीता का। तो इस तरह से एपोस्ट्रॉफी और इसके साथ एस का भी यूज किया जाता है पजेसिव केस में। जब आप अपर क्लासेस में आएंगे तो इन्हें पढ़ेंगे। सीताज पेन, ये जो एग्जाम्पल है आपके पास, इसका मतलब होगा सीता का पेन। तो ये जो सीता है ये है नाउन और उसका उस पर पेन पर उसका अधिकार है, इसलिए उसके साथ एपोस्ट्रॉफी और एस का यूज किया गया है। एपोस्ट्रॉफी के बाद जो एस लगाया जाता है उसका मतलब होता है का, की या के। तो यहाँ इसका मीनिंग होगा सीता का पेन। इस तरह से ये जो पंक्चुएशन मार्क्स मैंने आपको बताए हैं, इनका बोलते समय भी और लिखते समय भी सही प्रॉपर प्लेस पे इनका यूज करना चाहिए स्टूडेंट्स को। उससे आपको जो आपकी स्किल है डेवलप होगी लिखने की और बोलने की। I hope you will have understood this lesson. Thank you so much.